Hello everyone, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे exercise 13.8 का सॉल्यूशन। इस एक्सरसाइज में जो शेप हमें गिवन है वो है स्फीयर की। अब स्फीयर के लिए आप डेली लाइफ में जो एग्जांपल ले सकते हैं वो है एक टेनिस बॉल और फुटबॉल। इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि वो किस शेप में है, स्फीयर की। स्फीयर में डायमीटर ही इसका होता है, इसकी कोई भी हाइट नहीं होगी, यानी कि डायमीटर से हम क्या फाइंड आउट कर लेते हैं, रेडियस। तो अब स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पार्ट में हमें find the volume of a sphere whose radius is. अब रेडियस गिवन है स्फीयर की और फर्स्ट पार्ट में ये रेडियस जो हमें गिवन है वो है सेवन सेंटीमीटर। तो इसको हम आर से डिनोट करते हैं और ये है सेवन सेंटीमीटर। अब आप देखिए जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, इसका क्या फॉर्मूला है, four by three pi r cube. ये आप लर्न करोगे फॉर्मूला किसके लिए, फॉर वॉल्यूम ऑफ स्फीयर के लिए। तो अब इसको हम सॉल्व करते हैं। फोर बाई थ्री पाई के प्लेस पे ट्वेंटी टू बाई सेवन और ये आर क्यूब है, यानी कि जो रेडियस की वैल्यू है उसका क्यूब, उसको हम लिख देंगे थ्री टाइम्स। तो रेडियस की वैल्यू सेवन थी तो उसको हमने थ्री टाइम्स लिख दिया है। तो सेवन से सेवन कैंसिल आउट। अब कोई भी न्यूमरेटर पे नंबर नहीं है जो डिनोमिनेटर यानी थ्री से कैंसिल होगा, तो इनको अब हम मल्टीप्लाई कर देंगे। फोर को ट्वेंटी टू से एटी एट, सेवन को सेवन से फोर्टी नाइन, इन दोनों की मल्टीप्लाई फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेल्व आ जाएगी। और इसको किससे डिवाइड कराना है अब, थ्री से। तो इस अकॉर्डिंग जो हमारा आंसर आ जाएगा वो आएगा वन फोर फिर थ्री सेवन पॉइंट थ्री क्यूबिक सेंटीमीटर, क्योंकि यूनिट हमारी क्यूब सेंटीमीटर में है और जब भी हमें वॉल्यूम को फाइंड आउट करना है तो हम उसको लिखेंगे क्यूब में। तो ये था सॉल्यूशन हमारे फर्स्ट पार्ट का। अब सेकंड पार्ट में देखिए रेडियस गिवन है 0.63 मीटर। तो सेकंड पार्ट के लिए हम रेडियस को लिख देते हैं। जो रेडियस है वो है 0.63 मीटर। वॉल्यूम को हमें फाइंड आउट करना है, इसको आप लिख सकते हो sixty three by thousand metre, sorry sixty three by hundred metre. तो अब वॉल्यूम क्या है स्फीयर की, four by three pi r cube, volume of sphere. जो वॉल्यूम है स्फीयर की ये क्या है, four by three pi r cube. तो अब वैल्यू को पुट कीजिए, फोर बाई थ्री पाई के प्लेस पे ट्वेंटी टू बाई सेवन और यहाँ आर क्यूब sixty three by hundred, फिर सिक्सटी थ्री बाई हंड्रेड और फिर यहाँ क्या आ जाएगा सिक्सटी थ्री बाई हंड्रेड। तो देखिए आप थ्री और थ्री से कैंसिल करते हैं यहाँ पे, यहाँ आ जाएगा 21, 7 से करते हैं तो 3। अब जो न्यूमरेटर की वैल्यूज़ हैं उनको मल्टीप्लाई करके लिख देंगे, उससे कैलकुलेशन इजी हो जाएगी। अगर आप 4 से कैंसिल करते हो तो यहाँ 25 आएगा और 25 किसी भी नंबर से यहाँ कैंसिल नहीं होगा और फिर आपको ज़्यादा लंबी डिवीज़न करनी पड़ेगी। अब इससे डायरेक्ट हो जाएगी आपकी। कैसे, यहाँ देखिए आप, जब हम इनको मल्टीप्लाई करते हैं 4 को 22 से, फिर उसको 3 से और फिर 63 से, और जो आंसर आएगा उसको भी 63 से, तो हमारे पास जो वैल्यू आने वाली है ये मैंने कैलकुलेट कर रखी है, आप भी देखिए 1047816, ये वैल्यू न्यूमरेटर में आ जाएगी। और डिनोमिनेटर में देखिए 1 के साथ कितनी जीरो लिखेंगे हम, 1 2 3 4 5 6, 2 3 4 5 6। तो अब इससे कैलकुलेशन हमारी इजी है। तो ऊपर से हम बैक साइड से ही 6 डिजिट के बाद क्या लगा देंगे, डेसिमल लगा देंगे। तो इसके बाद जो हमारा आंसर आ जाएगा वो आएगा 1.047816, और यूनिट हमारी मीटर में है तो आंसर आ गया है क्यूबिक मीटर। और इसको अप्रोक्सीमेट हम क्या लिख सकते हैं डेसिमल के 2 डिजिट के लिए, और क्या वैल्यू हम लिख सकते हैं 1.0। अब देखिए यहाँ तक हमें लिखना है, ये नंबर 5 से ज़्यादा है तो इससे पहले वाले नंबर में 1 ऐड हो जाएगा, 0.50, 1.05, ये आ जाएगा 1.05 क्यूबिक मीटर अप्रोक्सीमेट। तो ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा सेकंड पार्ट का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है second question, find the amount of water displaced by a spheric solid spherical ball of diameter 28 centimetre first part में। अब amount of water displaced by, यानी कि कितना वाटर डिस्प्लेस किया जाएगा इस स्फेरिकल बॉल से, तो इसका मीनिंग क्या है, हमें क्या फाइंड आउट करना है, वॉल्यूम फाइंड आउट करना है। जब भी कैपेसिटी की बात हो तो हम उसमें क्या फाइंड आउट करते हैं, वॉल्यूम को। तो अब देखिए डायमीटर हमें गिवन है स्फेरिकल बॉल का, ये है 28 सेंटीमीटर। अब रेडियस क्या है, डायमीटर का हाफ, तो 28 बाई 2 आंसर आ जाएगा 14 सेंटीमीटर। फिर हमें क्या फाइंड आउट करना है, volume, volume of spherical ball. तो स्फेरिकल स्फीयर में है ये, तो वॉल्यूम क्या है, 4 बाई 3 पाई आर क्यूब। तो इस अकॉर्डिंग अब वैल्यू को पुट कर दीजिए, 4 बाई 3 पाई के प्लेस पे 22 बाई 7 और आर क्यूब, आर की वैल्यू है 14, तो इसको हम लिख देंगे 3 टाइम्स। अब नेक्स्ट 7 से कैंसिल करते हैं, यहाँ पे क्या आ जाएगा 2, और 3 से कोई भी नंबर डिवाइड नहीं होगा जो न्यूमरेटर में लिखा हुआ है, तो इनको हम मल्टीप्लाई कर देंगे।
फोर को ट्वेंटी टू से एटी एट, एटी एट को टू से, तो ये आ जाएगा one seventy six. One seventy six की fourteen into fourteen, one ninety six से मल्टीप्लाई, तो आंसर क्या आ जाएगा three four four nine six, ये आएगा आंसर। इसको हमें क्या करना है, थ्री से डिवाइड। तो अब डिवाइड करने के बाद जो हमारा फाइनल आंसर आएगा वो होगा one one four nine eight point six seven और ये आ जाएगा क्यूबिक सेंटीमीटर में। तो ये हमारा आंसर है फर्स्ट पार्ट का। अब नेक्स्ट पार्ट है सेकंड पार्ट, इसमें हमें डायमीटर गिवन है zero point two one metre, तो इसको हमें अब सॉल्व करना है। तो डायमीटर की वैल्यू है zero point two one metre, इसको फ्रैक्शन में हम लिख लेंगे twenty one by hundred metre. Radius क्या है डायमीटर का, हाफ, तो हाफ के लिए ये one by two into twenty one by hundred, तो ये आंसर आ जाएगा twenty one by two hundred metre. फिर हमें क्या फाइंड आउट करना है, वॉल्यूम को, वॉल्यूम ऑफ स्फेरिकल बॉल, तो इसकी four by three pi r cube. तो अब देखिए आप फोर बाई थ्री पाई के प्लेस पे twenty two by seven, r cube twenty one by two hundred, फिर आ जाएगा twenty one by two hundred और फिर आ जाएगा twenty one by two hundred. Three को सेवन से मल्टीप्लाई ट्वेंटी वन, तो एक ट्वेंटी वन तो इन दोनों से कैंसिल हो गया। अब देखिए इसको टू से डिवाइड कीजिए, यहाँ पे क्या आ जाएगा हंड्रेड और यहाँ आ गया है टू। फिर इस टू से यहाँ ना डिवाइड करें आप, इसको कीजिए, यहाँ हंड्रेड आ जाएगा। फिर टू से कैंसिल कीजिए, यहाँ इलेवन और यहाँ पे हंड्रेड। तो अब हमारे पास क्या नंबर बचा है, eleven multiply twenty one into twenty one, ये होता है four four one, four forty one, और यहाँ वन के साथ कितनी जीरो आ जाएंगी, सिक्स। तो अब इन दोनों की मल्टीप्लाई फोर एट फाइव वन और डिनोमिनेटर पे लिख देते हैं इसको। तो अब देखिए इसको हमें सॉल्व करना है, ये आसान हो गया अब सॉल्व करना, जीरो पॉइंट। अब देखिए यहाँ तो नंबर ऑफ जो डिजिट्स हैं इसमें नंबर वो है फोर और जीरोज कितनी है सिक्स। तो इस अकॉर्डिंग यहाँ पहले हम क्या लगा देंगे, डबल जीरो, फिर फोर एट फाइव वन, या जैसा आपके टीचर ने आपको सिखाया होगा कि इसको हमें कैसे डेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो ये आ जाएगा क्यूबिक मीटर। तो ये हमारा फाइनल आंसर है सेकंड पार्ट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड क्वेश्चन, स्टेटमेंट है the diameter of a metallic ball is 4.2 centimetre, what is the mass of the ball if the density of the metal is 8.9 gram per cubic centimetre. अब देखिए यहाँ आया पर क्यूबिक सेंटीमीटर, एक तो यहीं से आपको पता चलेगा क्यूब कब आता है, जब हम वॉल्यूम को करेंगे फाइंड आउट। और यहाँ से भी देखिए what is the mass of the ball, ball का मास क्या होगा, तो उसके अकॉर्डिंग हमें क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा, जो मेटेलिक बॉल है इसको हम किस शेप में लेंगे, स्फीयर की।
और उसके हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा वॉल्यूम को। तो देखिए अब स्टार्ट करते हैं इसका सोल्यूशन। डायमीटर हमें गिवन है 4.2 सेंटीमीटर। तो अब रेडियस क्या है, डायमीटर का हाफ, डी बाई टू। तो इसको हम लिख देंगे 4.2 बाई टेन, सॉरी 4.2 बाई टू। तो इसको 2 से कैंसिल कर देते हैं तो ये आ जाएगा 2.1, और 2.1 को क्या लिखेंगे, 21 बाई टेन, और यूनिट है हमारी सेंटीमीटर में। इसको 2 से किया है कैंसिल। तो अब हमें इसकी वॉल्यूम को करना है फाइंड आउट। तो वॉल्यूम के लिए formula four by three pi R cube, तो four by three into twenty two by seven, R cube क्या है ट्वेंटी वन बाई टेन, फिर ट्वेंटी वन बाई टेन, और यहाँ भी ट्वेंटी वन बाई टेन, ये हमने लिख दिया। 3 और 7 को मल्टीप्लाई करेंगे 21 आएगा, तो एक 21 कैंसिल। अब 4 को 22 से मल्टीप्लाई 88, 21 को 21 से मल्टीप्लाई 441, और अब डिवाइड में क्या है यहाँ पे, ये 1000 आ जाएगा, 1 के साथ कितनी जीरो आ जाएंगी 3, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ जाएगा 38808 बाई थाउजेंड। तो इसको आप लिख लीजिए आप, तो ये क्या बन जाएगा 38.808 क्यूबिक सेंटीमीटर। तो मास हमें क्या गिवन है, अब देखिए mass, if the density of the metal is 8.9 gram per cubic centimetre. तो देखिए 1 क्यूबिक सेंटीमीटर का जो मास हमें गिवन है वो क्या है, mass of 1 cubic centimetre metal, ये हमें गिवन है 8.9 ग्राम। तो हमें मास किसका फाइंड आउट करना है, 38.808 का। तो mass of 38.808 cubic centimetre metal, तो इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे 38.808 से, तो इस अकॉर्डिंग जो हमारा आंसर आ जाएगा वो आएगा 345.3912 ग्राम। और इसको अगर हम अप्रोक्सीमेट लिखें तो वो क्या लिखा जाएगा, 345.39 ग्राम अप्रोक्सीमेट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth question, the diameter of the moon is approximately 1/4 of the diameter of the earth. जो मून का डायमीटर है वो 1/4 है डायमीटर ऑफ द अर्थ की, यानी कि हमें पहले डायमीटर पता होना चाहिए अर्थ का, तभी हम किसका फाइंड आउट करेंगे, मून का। What fraction of the volume of the earth is the volume of the moon. तो इसके लिए पहले इन दोनों की वॉल्यूम को हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा, फिर लेना है उनका रेशियो। तो अब स्टार्ट करते हैं इसका सोल्यूशन। पहले हम सपोज करेंगे डायमीटर ऑफ अर्थ को, तो वो है एक्स। डायमीटर ऑफ अर्थ को हमने क्या सपोज कर लिया है, एक्स। तो रेडियस क्या हो जाएगी इसका, हाफ एक्स बाई टू। अब जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम ऑफ अर्थ, जो अर्थ की वॉल्यूम है वो क्या हो जाएगी, four by three pi r cube. तो इस according four by three pi r cube क्या है, x by two into x by two और फिर एक्स बाई टू। इसको हमें कैंसिल आउट नहीं करना है क्योंकि ये रेशियो में अपने आप कैंसिल हो जाएगा। फोर बाई थ्री पाई और यहाँ आ जाएगा एक्स पावर थ्री और डिवाइड में two into two four, four into two eight. तो ये तो वॉल्यूम आ गई है अर्थ की। अब जो डायमीटर है, जो डायमीटर है मून का वो क्या है, one fourth of the diameter of the earth according to statement. तो अर्थ का जो डायमीटर वो एक्स था, तो मून का उसका वन फोर्थ है, यानी कि क्या हो जाएगा वो एक्स बाई फोर। इस अकॉर्डिंग जो इसकी रेडियस है वो किसके इक्वल, डायमीटर का हाफ। तो ये one by two into diameter x by four. तो जो रेडियस आई है मून की ये क्या आ जाएगी, एक्स बाई एट। अब वॉल्यूम ऑफ मून, क्योंकि इसकी वॉल्यूम को भी हमें क्या करना है, फाइंड आउट। मून की जो वॉल्यूम है वो क्या है, फोर बाई थ्री, यही पाई आर क्यूब। तो इस अकॉर्डिंग देखिए फोर बाई थ्री पाई और r cube x by eight into x by eight into x by eight. तो इसको भी आप कैंसिल आउट ना करें, फोर बाई थ्री पाई और ये क्या आ जाएगा x cube by eight cube, eight into eight sixty four, sixty four into eight five hundred twelve. अब ये दो वॉल्यूम आ गई है हमारे पास, volume of the earth and volume of the moon. अब रिक्वायर्ड रेशियो, जो रिक्वायर्ड रेशियो है अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट वो क्या है, volume of moon, volume of moon by volume of earth. तो मून की वॉल्यूम क्या है, four by three pi into x cube by five hundred twelve by four by three pi into x cube by, देखिए आप ये क्या लिखा हुआ है, एक्स क्यूब बाई एट, तो यहाँ ये आ जाएगा। तो ये दोनों सेम है, ये कैंसिल आउट हो गए, एक्स क्यूब से ये एक्स क्यूब कैंसिल आउट। तो यहाँ क्या रहा है अब वन बाई फाइव हंड्रेड ट्वेल्व और इसके बाई में क्या है ये वन बाई एट। तो इसको अब हम सिंप्लीफाई करते हैं। पहले वन बाई एट का रेसिप्रोकल एट बाई वन, इसको कैंसिल आउट कीजिए, यहाँ आ जाएगा सिक्सटी फोर। तो आंसर आ गया वन बाई सिक्सटी फोर और रेशियो क्या बना है वन रेशियो सिक्सटी फोर। तो ये फाइनल आंसर है हमारा फोर्थ क्वेश्चन का।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ क्वेश्चन, और ये लास्ट क्वेश्चन भी है इस वीडियो का। इसके बाद वाले क्वेश्चन को मैं नेक्स्ट पार्ट में जो वीडियो बनाऊंगा उसमें मैं आपको इनको सॉल्व कराऊंगा। तो फिफ्थ क्वेश्चन की स्टेटमेंट है, how many litres of milk can a hemispherical bowl of diameter 10.5 centimetre hold. अब हेमिस्फेरिकल बाउल, ये जैसे बाउल होते हैं घर में हम यूज करते हैं, वो हेमिस्फीयर है। अब स्फीयर नहीं है, ये इसका हाफ है, तो वॉल्यूम भी उसकी हाफ हो जाएगी। इसमें कितने लीटर मिल्क आ सकता है, लीटर्स में पूछा गया है और यूनिट हमें सेंटीमीटर में गिवन है। तो यानी कि इसकी हमें पहले वॉल्यूम को फाइंड आउट करना पड़ेगा, फिर उसको चेंज करना है हमें लीटर्स में। तो देखिए स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग डायमीटर हमें गिवन है हेमिस्फेरिकल बाउल का 10.5 सेंटीमीटर। तो इसको हम पहले फ्रैक्शन में लिख लेते हैं 105/10। तो इसको अब कैंसिल कीजिए 5 से, यहाँ आ जाएगा 21 और यहाँ आ जाएगा 2, तो ये आया है 21/2 सेंटीमीटर। तो रेडियस क्या है, डायमीटर का हाफ, तो इस अकॉर्डिंग 1/2 इंटू 21/2, तो ये आ जाएगा 21/4 सेंटीमीटर। ये है radius of this hemispherical bowl. अब हमें वॉल्यूम को फाइंड आउट करना है, वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेरिकल बाउल। तो इसके लिए फॉर्मूला क्या है जो हेमिस्फेरिकल बाउल के लिए, देखिए स्फेरिकल बाउल के लिए क्या होता है four by three pi r cube, तो ये हेमिस्फीयर उसका हाफ है two by three pi r cube. तो अब इस अकॉर्डिंग देखिए two by three into pi twenty two by seven और आर क्यूब, आर क्या है हमारा ट्वेंटी वन बाई फोर, इसको हम लिख देंगे 3 टाइम्स। तो ये हमने लिख दिया है। 3 और 7 की मल्टीप्लाई 21, तो ये कैंसिल हो गए, 2 से कैंसिल करते हैं, यहाँ पे क्या आ जाएगा 2, और 2 से फिर कैंसिल करोगे यहाँ पे 11। अब 11 की मल्टीप्लाई करनी है 21 इंटू ट्वेंटी वन, फोर फोर्टी वन से, और बाई में क्या है फोर इंटू फोर सिक्सटीन। तो जब आप इनको मल्टीप्लाई करोगे दोनों को तो क्या आ जाएगा 4851, 11 की 441 से मल्टीप्लाई, बाई में है 16, तो इनसे जो आंसर आपका आने वाला है वो है 303.1875, और क्या लिख सकते हो आप इसको 303 क्यूबिक सेंटीमीटर अप्रोक्सीमेट। इसको अप्रोक्सीमेट में क्या लिख सकते हो 303 क्यूबिक सेंटीमीटर। अब आपको एक यूनिट पता हो कि 1 लीटर, इन्होंने यही पूछा है हमसे how many litre, 1 litre equal to 1000 Cubic centimetre. Therefore one cubic centimetre किसके इक्वल हो जाएगा? वन बाई थाउजेंड लीटर के। तो जहां क्यूबिक सेंटीमीटर लिखा हुआ है आपको क्या लिखना है वहां पे? वन बाई थाउजेंड लीटर। तो इस अकॉर्डिंग अब हम क्या करेंगे, थ्री जीरो थ्री बाई थाउजेंड और क्यूबिक सेंटीमीटर के प्लेस पे लीटर। तो आंसर क्या आ जाएगा? Zero point three zero three litre approximate. तो ये हमारा फाइनल आंसर है क्वेश्चन फिफ्थ का। और इस वीडियो में हम यहीं तक करेंगे। इसके बाद वाले क्वेश्चन के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा आपके लिए, तो आप इस चैनल के साथ जुड़िए। जिन स्टूडेंट्स ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अपने अच्छे अच्छे कमेंट लिख के कमेंट सेक्शन में मेरे साथ शेयर करें।